jayshreeram. Cooking made easy by PINKI में आपका स्वागत है नया रेसिपी के साथ। आज सुबह मैं भोग बना रही हूँ तो जल्दी तो जो प्रसाद का थाली मैंने बनाया वो आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। देखिए गाजर गाजर को अच्छे से छील लिया, ऊपर का छिलका छील के अच्छे से धुलाई कर लिया। धुलाई करने के बाद इसको कटिंग करना है। देखिए मैं मोटा मोटा करके ऐसे करके कटिंग कर लिया है। अभी कुकर में घी डालना है। घी गर्म हो गया। अब इसमें एक लौंग, एक तेज़पत्ता और एक इलायची डाल देती हूँ। डाल के एक कटोरी इसमें काजू डाल देती हूँ। डाल के जो गाजर उसको डाल देती हूँ। डाल के थोड़ा सा फ्राई कर लेती हूँ, जैसे सभी में हल्का सा घी लग जाए, ऐसे करके हल्का सा मैं फ्राई कर लेती हूँ गाजर को। अभी इसमें एक कप में आधा कप, एक कप मैंने चीनी लिया है। एक के जी गाजर है इसमें। गाजर मीठा है इसीलिए मैंने बड़ा सा एक कप चीनी डाला है। अभी सीटी लगाने के लिए बैठ बिठा दिया कुकर को, पाँच सीटी लगेगा। अभी मैं आटा गूंद रही हूँ। इसमें आटा और मैदा दोनों बराबर लेना है। लेके थोड़ा सा सोर्स रिफाइंड ऑयल डाल के इसको आटा को गूंदना है। देखिए अच्छे से आटा को गूंद के रख देती हूँ। पाँच दस मिनट के बाद इसको पूड़ी बेल लेती हूँ। मैंने इसमें घी और रिफाइंड ऑयल दोनों मिक्स्ड किया है। सारे एक एक करके मैं पूड़ी बना लेती हूँ। देखिए गाजर पाक भी इधर बन गया है अच्छे से। तो करछी से मैं थोड़ा इसको मैश कर लेती हूँ कि अच्छे से मैश हो गया है। अभी कढ़ाई में, दूसरी कढ़ाई में मैं सूजी का हलवा बनाऊंगी। इसमें घी डाला है। घी डाल के सूजी का मैं फ्राई कर लेती हूँ। हल्का सा हल्का सा ब्राउन कलर हो गया तभी इसमें जैसे सौ ग्राम सूजी होगा तो सेवेंटी फाइव ग्राम इसमें चीनी डालना है। और काजू भी मैं एक ही बार में डाल दिया है। डाल के हल्का सा और भी फ्राई कर लेती हूँ। तो खुशबू छोड़ना शुरू कर दिया है अभी घी का और सूजी का, तभी मैं इसमें पानी डाल देती हूँ। बनकर तैयार हो गया थाली प्रसाद के लिए। देखिए पूरी आप मेरे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना तो जब भी मैं वीडियो डालूँगी आपको नया नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। देखिए पूरी और गाजर पाक, इसमें मैंने खोआ नहीं डाला है, इसमें सिर्फ़ दूध डाला था और ये सूजी का हलवा, ये लड्डू, ड्राई फ्रूट का लड्डू, ये प्रसाद का थाली मेरा तैयार हो गया है। आपको मेरा थाली कैसे लगा कमेंट करना, अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करना। आप एक बार ऐसे करके गाजर पाक बनाना बहुत टेस्टी और जल्दी भी बन जाता है, क्योंकि सुबह सुबह जल्दी रहता है ना, इसीलिए मैंने जल्दी कुकर में सीटी लगा के इसे बनाया। Thank you. jayshreeram।